जी हाँ दोस्तों, इस वक्त की बड़ी अपडेट sidhu moosewala जी के नए गाने को लेकर सामने आ रही है। आखिर Haveli पर रातों-रात क्यों Fans का जमावड़ा इकट्ठा हुआ, क्यों लाखों की संख्या में Fans एकत्रित हुए sidhu moosewala के Haveli पर, और साथ ही ये क्यों कहने लगे, शर्म आनी चाहिए तुम लोगों को जो तुम sidhu moosewala की मौत का बदला नहीं ले पाए।
लगे।
तीन साल होने वाले हैं, अभी भी सिद्धू भाई को न्याय नहीं मिला। आखिर क्यों the last wish song के रिलीज होने के बाद इस तरह की तमाम बातें सोशल मीडिया पर आ रही है, क्यों Fans चीख चीख कर ये बात जो है कह रहे हैं। एक एक अपडेट हम आपको देने जा रहे हैं आज के latest update में कि आखिरकार the last wish song सुनकर Fans भड़क उठे हैं, गुस्से में आ गए हैं और एक ही मांग कर रहे हैं, hashtag justice for sidhu moosewala, हमें इंसाफ चाहिए किसी भी कीमत पर। एक एक अपडेट, एक एक जानकारी हम आपको देने जा रहे हैं। चैनल पर नए हैं, अब तक BOLLYWOODKIDEEWANI चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑल पे भी जरूर प्रेस कीजिएगा दोस्तों, ताकि हर latest update की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। जी हां, आपको बता दें sidhu moosewala जी के पिता balkaur singh जी के जन्म दिवस पर last wish song जो है रिलीज किया गया।
the
अब ये गाना जो है पूरे सोशल मीडिया पर झंडे गाड़ दुश्मनों को मुंह तोड़ जवाब दे रहा है।
रहा है।
जो लोग ये सोचते थे कि sidhu moosewala की हत्या करवा देंगे तो उसके बाद जो है वो ना गाना गाने लायक रहेगा, ना उसके गाने की TRP आएगी, ना कोई गाना रिलीज होगा, तो उसके सब उल्ट पुलट हो गया। और अब जो है आपको बता दें सिद्धू जी का जो भी गाना रिलीज हो रहा है उनके पिता के द्वारा उनके ही चैनल पर रिलीज किया जाता है और जो भी गाना रिलीज होता है आपको बता दें वो ट्रेंडिंग लिस्ट में जाता है, खूब ट्रेंड करता है, खूब TRP बटोर रहा है और झंडे गाड़ रहा है, सबकी बोलती बंद कर रहा है।
सिद्धू
आपको बता दें sidhu moosewala जी ना रहते हुए भी जो है वो अपने गाने को ट्रेंड करवा सकते हैं। देखिए Fans के कुछ कमेंट्स हैं the last wish song के ऊपर जो मैं आपको दिखा रही हूँ। लगातार किसी को लास्ट मोमेंट पसंद आ रहा है, कोई इमोशनल हो रहा है, कोई रो रहा है, तो कोई कह रहा है कि कब हमारे भाई को जो है जस्टिस मिलेगा, आखिर जस्टिस क्यों नहीं मिल रहा है। वहीं आपको बता दें ये गाना रिलीज होते ही जो है सभी इमोशनल हो गए और इमोशनल होकर Haveli पर पहुंच गए और एक ही नारा लगाने लगे कि हमें जस्टिस चाहिए, हमें जस्टिस चाहिए। बापूजी ने और माताजी ने दोनों ने निकलकर Haveli से जो है हाथ जोड़ा, वो भी इमोशनल हो गए, Fans का इतना प्यार देखकर भावुक हो गए और उन्होंने कहा कि हमें जस्टिस मिलेगा, एक ना एक दिन जरूर मिलेगा। सरकार पर भरोसा नहीं है तो क्या हुआ, हमें ऊपर वाले वाहे गुरु पर जरूर भरोसा है, एक दिन हमें इंसाफ दिलाएंगे।
वो।
इतना ही नहीं, the last wish song के अंदर Fans ने जो है एक ऐसा कमेंट कर दिया जो खूब ज्यादा पसंद किया जा रहा है सिद्धू के Fans के द्वारा। आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर जिसमें लिखा हुआ है, शर्म आनी चाहिए तुम लोगों को जो तुम sidhu moosewala की मौत का बदला नहीं ले पाए, तीन साल होने वाले हैं, अभी भी सिद्धू भाई को न्याय नहीं मिला। न्याय को लेकर आज संडे के दिन सिद्धू की माता charan kaur जी ने एक पोस्ट साझा किया है जिसमें बहुत बड़ी बात कही गई है। आखिर ये पोस्ट जो है किसके द्वारा लिखी गई है जो सिद्धू की माता charan kaur जी ने साझा किया है और इसमें आखिरकार क्या लिखा है, तो आपको बता दें साफ तौर पे sidhu moosewala जी की हत्या को लेकर उन हत्यारों के बारे में लिखा हुआ है। एक एक बात जो ये पूरी तरह से साफ कर देगा कि आखिरकार sidhu moosewala जी को इंसाफ अब तक क्यों नहीं मिला है। इस पोस्ट में सबसे पहली लाइन लिखी हुई है, समय समय पर मानसा जिले को कई महान कलाकार मिले, इनमें से एक है शुभदीप सिंह उर्फ sidhu moosewala। sidhu moosewala ने बहुत ही कम समय में संगीत के क्षेत्र में इतनी प्रगति की जो कई कलाकार अपने जीवन काल में नहीं कर पाते, लेकिन दुर्भाग्यवश से उनकी प्रगति कोई कई लोगों ने सहारा नहीं। बेशक हत्या को डेढ़ साल से ज्यादा का समय बीत चुका है, लेकिन अभी तक भाले से गोद कर हत्या करने वाले असली गुनहगार पकड़े नहीं जा सके हैं और ना ही गिरफ्तार लोगों को अभी तक सजा मिल पाई है। इस हत्या की कहानी है, ये हत्या की कहानी है। यह काफी जटिल और लंबा है, लेकिन सरकार ने इसे छोटा कर दिया। आगे लिखा हुआ इस पोस्ट के अंदर कि सिद्धू के पिता के जन्मदिन के मौके पर अभिभावकों की ओर से जारी वीडियो में सिद्धू के अधूरे न्याय को पूरा करने की मांग की गई है और एजेंसियों को इस पर पूरा ध्यान देने की आवश्यकता है। कोई भी किसी के इकलौते बेटे को इस तरह मारने की कोशिश नहीं करता। आगे उन्होंने अपना नाम लिखा है, जिन्होंने ये लेटर लिखा है सिद्धू की माता charan kaur जी के लिए, पेरेंट्स के लिए और sidhu moosewala जी का। उनका नाम नीचे मेंशन है जो आप पढ़ सकते हैं, लिखा हुआ है माना रल्ला, सामाजिक कार्यकर्ता। ये एक सामाजिक कार्यकर्ता है जिन्होंने sidhu moosewala जी की हत्या को लेकर आवाज उठाई है। वाकई इनको सल्यूट है हमारी तरफ से और सिद्धू के Fans की तरफ से, जिन्होंने कम से कम sidhu moosewala जी की हत्या को लेकर, उनके इंसाफ को लेकर जो है आकर सबसे पहले सामने आकर उन्होंने आवाज उठाई। आप भी इनकी बातों से सहमत हैं और sidhu moosewala जी का जो नया गाना the last wish song जो रिलीज किया गया है उनमें कही गई बातों से सहमत है। क्या आप भी इमोशनल हो गए? जो भी आपकी राय है इस गाने को लेकर या sidhu moosewala जी को अब तक जस्टिस नहीं मिली है उसे लेकर, जो भी आपकी राय है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा।